हाय बच्चों, welcome to paper hacker YouTube channel. आज हम लोग जो है पढ़ेंगे एजुकेशन, शिक्षा। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन कराए थे आप लोगों को, अब जो है आज कराएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। ठीक है, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे तो आप लोग का आंसर क्या होगा वो देखना है हम लोग को। ठीक है बच्चों, तो ऑलरेडी देखते रहिए, ध्यान से देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, कुछ समय में जो है करा देंगे सारे क्वेश्चन। अब आप लोग ध्यान से देखते रहिए। ठीक है, BA part one semester second का सब्जेक्ट शिक्षा, एजुकेशन, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प हैं जिनमें एक सही है, सही उत्तर लिखना है हम लोग को। तो सही उत्तर क्या होगा अपने मन में गेस भी करते रहिएगा, इससे आप लोग का टेस्ट भी लग जाएगा। ठीक है, तो टेस्ट भी मारते रहिएगा, साथ में गेस करते रहिएगा, फिर मैं यहाँ सही क्वेश्चन आंसर बताते चलूंगा आप लोग को। ठीक है, तो ध्यान से देखते रहिए, वीडियो में बने रहिए। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, परा एवं अपरा विद्या संबंधित है। परा और अपरा विद्या किससे संबंधित है, ये देखना है हम लोग को। ठीक है, तो परा और अपरा विद्या का संबंध किससे है, तो वैदिक काल से। वैदिक काल से जो है परा और अपरा विद्या का <coughs> संबंध है। ठीक है, उपनयन संस्कार का संबंध किस काल की शिक्षा से था? उपनयन संस्कार का संबंध जो था किस काल की शिक्षा से था? तो वैदिक शिक्षा, बौद्ध शिक्षा, वन स्थली शिक्षा, मुस्लिम शिक्षा। तो वैदिक शिक्षा क्या होगा आंसर? वैदिक शिक्षा, वैदिक शिक्षा से संबंध था। आगे नेक्स्ट देखिए, वैदिक कालीन शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। वैदिक कालीन शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, क्या केंद्र था बच्चों? ये सब तो आप लोग जाने होंगे, मकतब, मदरसा, मठ और गुरुकुल। तो वैदिक कालीन शिक्षा का प्रमुख केंद्र क्या था? गुरुकुल, गुरुकुल। ठीक है, फोर्थ नंबर पॉइंट देखिए, वैदिक काल में एक वेद का बारह वर्ष तक अध्ययन करने वाले छात्र क्या कहलाते थे? वैदिक काल में एक वेद का बारह वर्ष तक अध्ययन करने वाले जो छात्र थे वो क्या कहलाते थे? बता दीजिए। बसु, भिक्षु, आदित्य, स्नातक। बताइए क्या होगा? स्नातक, स्नातक होगा। ठीक है, वैदिक काल में एक वेद का बारह वर्ष तक अध्ययन करने वाले छात्र स्नातक कहलाते हैं। फाइव नंबर पॉइंट देखिए, वैदिक काल में प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ पांच वर्ष की आयु में किस संस्कार द्वारा होता है? वैदिक काल में जो है प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ जो है पांच वर्ष की आयु में किस संस्कार द्वारा होता है? ठीक है बच्चों, किस संस्कार द्वारा होता है? ठीक है, तो ध्यान से देखते रहिए वीडियो को। विद्या आरंभ संस्कार, उपनयन द्वारा, समावर्तन द्वारा, उपसंपदा द्वारा, ये किसके द्वारा होता है? ठीक है, बता सकते हैं आप लोग?
<coughs> वैदिक काल में प्राथमिक शिक्षा का प्रारंभ पांच वर्ष की आयु में किस संस्कार द्वारा होता है? तो उपनयन द्वारा, उपनयन द्वारा, ठीक है। तो उपनयन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पास जाना, गुरु से दक्षिणा लेना, घर लौटना, उपदेश देना। बताइए उपनयन का जो है शाब्दिक अर्थ क्या होता है? पास ले जाना, पास ले जाना, ठीक है। समावर्तन का शाब्दिक अर्थ क्या है? समावर्तन का शाब्दिक अर्थ क्या है? ठीक है, ब्रह्मचर्य आश्रम को ग्रहण करना, उपदेश प्राप्त करना, घर लौटना, गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करना। बताइए घर लौटना, समावर्तन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? घर लौटना, ठीक है। <coughs> स्त्री की शिक्षा, स्त्री की शिक्षा की स्थिति अच्छी थी, किस काल में अच्छी थी बच्चों, बता सकते हैं आप लोग? स्त्री की शिक्षा की स्थिति अच्छी थी वैदिक काल में, मध्य काल में, बौद्ध काल में, ब्रिटिश काल में। वैदिक काल में, वैदिक काल में स्त्री की शिक्षा क्या थी? बहुत ही अच्छी थी। वैदिक कालीन में शिक्षा सत्र प्रारंभ होता है। वैदिक कालीन में शिक्षा सत्र कब से प्रारंभ होता है? कोई बता सकता है बच्चों कि शिक्षा का सत्र कब से प्रारंभ होता था? वैदिक कालीन में शिक्षा सत्र कब से प्रारंभ होता था? कार्तिक मास की पूर्णिमा को, श्रावण मास की पूर्णिमा को, फागुन मास की पूर्णिमा को, इनमें से कोई नहीं, श्रावण मास की पूर्णिमा को। ठीक है बच्चों, श्रावण मास की पूर्णिमा को जो है वैदिक काल की शिक्षा का प्रारंभ होता था। ठीक है, सेवन नंबर पॉइंट देखिए, वैदिक शिक्षा थी, कैसी थी? बाल केंद्रित, पाठ्यक्रम केंद्रित, अध्यात्म केंद्रित या अध्यात्म केंद्रित? बताइए क्या होगा? बाल केंद्रित कि अध्यात्म केंद्रित कि अध्यापक केंद्रित, कैसी केंद्रित थी? कोई बता सकता है? अध्यापक केंद्रित थी, अध्यापक केंद्रित थी। ठीक है बच्चों, तो ध्यान से देखते रहिए वीडियो को। समावर्तन संस्कार किस अवसर पर होता था? समावर्तन संस्कार जो होता था वो किस अवसर पर होता था? शिक्षा प्रारंभ करते समय, विवाह के समय, शिक्षा समाप्ति पर, जन्म के समय। इससे एक और क्वेश्चन हम बता चुके हैं आप लोग को। समावर्तन संस्कार से पीछे एक और क्वेश्चन बताए हैं आप लोग को हम। तो शिक्षा की समाप्ति पर जब घर लौटते समय हम लोग जाते थे तो उस समय जो है समावर्तन संस्कार होता था। वैदिक काल में ब्राह्मण जाति के बालकों का उपनयन संस्कार किस आयु में होता था? बताइए, उपनयन संस्कार किस आयु में होता था ब्राह्मणों का? बारह वर्ष, ग्यारह वर्ष, दस वर्ष, आठ वर्ष। बता सकता है कोई? आठ वर्ष। ब्राह्मण जो है तुरंत ही कुछ दिनों के वर्षों में ही क्षत्रिय का ग्यारह वर्ष, दस वर्ष, आठ वर्ष, दस वर्ष क्षत्रिय, बारह वर्ष वैश्य का था, ठीक है। तेरह नंबर पॉइंट, वैदिक काल में शिक्षा के केंद्र थे। शिक्षा के केंद्र क्या थे? वैदिक काल में शिक्षा के केंद्र क्या थे? ठीक है बच्चों, ध्यान से देखते रहिए। वैदिक काल में शिक्षा के केंद्र थे मस्जिद, गुरुकुल, मठ व विहार, मदरसे। शिक्षा के केंद्र क्या थे? गुरुकुल थे। ध्यान देने योग्य बातें हैं, ठीक है। वैदिक काल में शिक्षा का माध्यम क्या था? पाली भाषा, हिंदी भाषा, अरबी व फारसी भाषा, संस्कृत भाषा। तो कोई सिंपल सी बात है, संस्कृत भाषा होगा, ठीक है। वैदिक कालीन शिक्षा में गुरु शिष्य संबंध थे, पिता पुत्रवत, स्वामी सेवक जैसे, नेता अनुयायी जैसे, इनमें से कोई नहीं। बताइए, पिता पुत्रवत, गुरु और शिष्य के संबंध जो थे वो कैसे थे? पिता और पुत्रवत। अपरा विद्या से तात्पर्य है। अपरा विद्या से क्या तात्पर्य है बच्चों? देखिए, आध्यात्मिक विषय, लौकिक विषय, वैज्ञानिक विषय, सामाजिक विषय। अपरा विद्या से तात्पर्य है लौकिक विषय का, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, उपनयन संस्कार में किस मंत्र का उच्चारण होता है? <coughs> उपनयन संस्कार में किस मंत्र का उच्चारण होता है? ओम मंत्र, गणेश मंत्र, बौद्ध मंत्र, गायत्री मंत्र। बताइए किसका मंत्र का उच्चारण होता है? गायत्री मंत्र का उच्चारण होता है। उपनयन संस्कार में किस मंत्र का उच्चारण होता है? गायत्री मंत्र का उच्चारण। वैदिक शिक्षा का प्रमुख संस्कार था उपनयन संस्कार, उपसंपदा संस्कार, पब्जा संस्कार, बिस्मिल्ला संस्कार। बताइए एटीन नंबर, वैदिक शिक्षा का प्रमुख संस्कार क्या था? उपनयन संस्कार। उपनयन संस्कार जो था वो वैदिक शिक्षा का प्रमुख संस्कार था। समावर्तन संस्कार का संबंध क्या था बच्चों? बताइए, समावर्तन संस्कार का संबंध क्या था? वैदिक कालीन शिक्षा से कि बौद्धकालीन शिक्षा से कि मुस्लिम कालीन शिक्षा से कि ब्रिटिश कालीन शिक्षा से? ये तो कोई भी बता सकते हैं, वैदिक कालीन शिक्षा से, ठीक है। ट्वेंटी नंबर देखिए ध्यान से, पब्जा संस्कार संबंधित है। पब्जा संस्कार जो है वो संबंधित है किससे? वैदिक काल से, बौद्ध काल से, मध्यकाल से, उत्तर वैदिक काल से। बताइए, पब्जा संस्कार जो था वो किसमें पढ़ते थे हम लोग? बौद्ध काल में ना जी। बौद्ध काल में पब्जा संस्कार होता था ना, बौद्ध काल में पब्जा संस्कार। <clears throat> Nalanda जो है शिक्षा का केंद्र था किस समय? वैदिक काल में, बौद्ध काल में, मध्य काल में, ब्रिटिश काल में। बौद्ध काल में जो है नालंदा जो था वो प्रमुख शिक्षा का केंद्र हुआ करता था। उपसंपदा संस्कार किस काल में होता था? उपसंपदा संस्कार जो होता था वो किस काल में होता था, कोई बता सकता है? उपसंपदा संस्कार बौद्ध काल में। उपसंपदा संस्कार जो होता था वो किस काल में होता था? बौद्ध काल में। ध्यान देने योग्य बातें हैं। उपसंपदा संस्कार कितने वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के बाद किया जाता था?
उपसंपदा संस्कार जो था कितने वर्ष की शिक्षा प्राप्त करने के बाद किया जाता था? दस वर्ष, बारह वर्ष, पंद्रह वर्ष, बीस वर्ष। बताइए बताइए, उपसंपदा संस्कार जो है कितने वर्ष के बाद किया जाता था? बारह वर्ष के बाद ना जी, बारह वर्ष, बारह वर्ष के बाद उपसंपदा संस्कार। विक्रमशिला शिक्षा का केंद्र था किस काल में? वैदिक काल में, बौद्ध काल में, मुस्लिम काल में, ब्रिटिश काल में? बौद्ध काल में। बौद्ध काल में जो है विक्रमशिला मुख्य शिक्षा का केंद्र हुआ करता था। उपसंपदा संस्कार बौद्ध शिक्षा के कम से कम कितने भिक्षुओं के समक्ष संपन्न होते थे? उपसंपदा संस्कार जो था वो बौद्ध शिक्षा में कम से कम कितने भिक्षुओं के समक्ष संपन्न हो हुआ करता था? बताइए, कितने भिक्षुओं के समक्ष संपन्न हुआ करता? दस। दस भिक्षुओं के समक्ष संपन्न हुआ करता था। बौद्ध काल में विद्या अध्ययन प्रारंभ करने की आयु कितनी थी? बौद्ध काल में विद्या अध्ययन प्रारंभ करने की आयु कितनी थी? पांच वर्ष, सात वर्ष, आठ वर्ष, दस वर्ष। आठ वर्ष। आठ वर्ष हुआ करती थी ना जी, आठ वर्ष हुआ करती। पब्जा संस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या है? पब्जा संस्कार का शाब्दिक अर्थ क्या है? ठीक है, तो देख लीजिए यहाँ पब्जा संस्कार का शाब्दिक अर्थ बाहर जाना, घर लौटना, उपदेश जाना, सिर के बाल मुंडाना। तो बाहर जाना, बाहर जाना जो था वो पब्जा संस्कार कहलाता। बौद्ध काल में शिक्षा के प्रसिद्ध प्रदान केंद्र कौन थे? गुरुकुल, आश्रम, मठ और बिहार, मकतब या मदरसे। मठ और बिहार जो था वो बौद्ध काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। बौद्ध काल में शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या था? धनोपार्जन, निर्वाण प्राप्त करना, बौद्ध धर्म का प्रचार करना, इनमें से सभी। बताइए। उनतीस नंबर क्वेश्चन जो कह रहा है कि बौद्ध काल में शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या था? धनोपार्जन, निर्वाण प्राप्त करना, बौद्ध धर्म का प्रचार करना, इनमें सभी। बौद्ध धर्म का प्रचार करना, यही शिक्षा प्राप्त करने का प्रथम उद्देश्य। ठीक है, तो बौद्ध काल में किस संस्कार के समय बालक ने निम्न मंत्र का उच्चारण कराया जाता था? बुद्ध शरणं गच्छामि, धर्म शरणं गच्छामि, संघ शरणं गच्छामि। किस मंत्र का उच्चारण कराया जाता है, किस संस्कार का? <laughs> शिक्षा ग्रहण करने के दौरान, पब्जा संस्कार में, उपदा संपदा संस्कार में, युवा होने पर। तो पब्जा संस्कार में, पब्जा संस्कार में जो है शिक्षा कराया जाता था। ठीक है, अब ध्यान से देखिए यहाँ बौद्ध काल में शिक्षा का संपूर्ण अध्ययन काल था, क्या था? चौबीस वर्ष, बारह वर्ष, पच्चीस वर्ष, अड़तालीस वर्ष। बताइए, कुछ टाइम दे देते हैं आप लोग, बताइए।
इकतीस नंबर क्वेश्चन, बौद्ध काल में शिक्षा का संपूर्ण अध्ययन जो था वो क्या था बताइए, कितने वर्ष का था? <coughs> 25 वर्ष। टोटल अगर शिक्षा कीजिएगा तो संपूर्ण अध्ययन का 25 वर्ष हुआ कर। तक्षशिला प्रथम शिक्षा का किस काल में केंद्र था? तक्षशिला जो था वो किस काल में केंद्र था? प्रथम मुस्लिम काल में, प्राचीन काल में, वैदिक काल में, बौद्ध काल में। तो किस काल में था बताइए? बौद्ध काल में। तक्षशिला जो था वो बौद्ध काल में जो है प्राचीन था, ठीक है, बौद्ध में। किस काल की शिक्षा में जनतांत्रिक शिक्षा प्रणाली व संगठित शिक्षा संस्थाओं का उदय हुआ? 33 नंबर, किस काल में शिक्षा की जनतांत्रिक प्रणाली व संगठित शिक्षा संस्थाओं का उदय हुआ था? बौद्ध काल में, मुस्लिम काल में, ब्राह्मण काल में, वैदिक काल में। तो बौद्ध काल में, बौद्ध काल में जो है शिक्षा का जनतांत्रिक संगठित व शिक्षा प्रणाली का उदय हुआ था, ठीक है। बौद्ध काल के नालंदा विश्वविद्यालय में छात्र अध्ययन करते थे। बौद्ध काल के नालंदा विश्वविद्यालय में जो है छात्र अध्ययन करते थे क्या? इंग्लैंड के, कि फ्रांस के, कि चीन, बर्मा, जावा के, अमेरिका के? बताइए। बौद्ध काल के नालंदा विश्वविद्यालय में छात्र अध्ययन करते थे किसका? इंग्लैंड के, फ्रांस के, चीन, बर्मा, जावा के, अमेरिका के। बताइए। 34 नंबर क्वेश्चन जो है बताइए क्या कह रहा है? चीन, बर्मा और जावा के जो है विद्यार्थी बौद्ध काल में नालंदा विश्वविद्यालय में छात्र अध्ययन करते। बौद्ध काल में शिक्षा का माध्यम क्या था? संस्कृत, पाली, अरबी, फारसी। बता दीजिए, ये तो इजी है, पाली, पाली भाषा का उपयोग करते थे, ठीक है। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा ही लगा होगा, सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए। अगले वीडियो में आप लोग को मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय। चैनल अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, thanks for Bareilly.